मेरे यूट्यूब चैनल पर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन कि retino a cream क्या है, retino a cream क्या काम करता है, इसे कैसे इस्तेमाल करना है, इसे किस तरह से यूज़ करना है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, क्या ये सच में pimples पे इतना अच्छा काम करता है, ओपन पोर्स पे सच में ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, मार्केट में ये क्रीम pimples के लिए इतना ज़्यादा फेमस क्यों है, मलाजमा के लिए, पिगमेंटेशन के लिए, डार्क स्पॉट के लिए क्यों, क्या सच में ये रिजल्ट देता है जैसा ये क्लेम करता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले थे मेरे और मैंने इसे पिक करा है और आज मैं इसी के ऊपर वीडियो बनाऊंगी। और ये क्रीम जो आप मेरे हाथों में देख रहे हैं ये इतना फेमस क्यों है, retino a cream को लेकर इतने ज़्यादा क्वेश्चन क्यों। तो दोस्तों मेरा नाम जस्सी है और मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं इस क्रीम का फुल डिटेल्स रिव्यू करने वाली हूँ और आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो मेरे हाथों में एक रेड कलर की या वाइट कलर की ट्यूब है छोटी सी, ये एक मेडिकेटेड क्रीम है। मैं फर्स्टली बता दूं इसका जो नाम है वो है retino A zero point zero five percent. इसमें zero point zero twenty five percent वाला भी आता है, हर तरह के परसेंटेज वाले इसमें आपको मिल जाते हैं। तो ये वन ऑफ the एक फेमस क्रीम है और मैं बताऊं इस क्रीम को ज़्यादातर डॉक्टर टीन एज में सभी को रेकमेंड करते हैं और अभी तो यूट्यूब इंस्टाग्राम पे देख देख कर सभी इस क्रीम यूज़ करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो मैं बता दूं फर्स्टली ये एक मेडिकेटेड क्रीम है, इसे डॉक्टर के एडवाइजरी के बिना अपने आप ना एक्सपेरिमेंट करें ना यूज़ करें। और अगर आप मेरी आज की वीडियो देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि इस क्रीम का इस्तेमाल आपको कैसे करना है एंड कब करना है। तो ये वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा। अगर आप आधा अधूरा देखेंगे तो आधा अधूरा ज्ञान हमेशा हानिकारक होता है। तो अगर आपको नहीं देखना है तो यहीं स्किप कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं इस क्रीम का लुत्फ उठाए, इस क्रीम के बारे में इतना ज़्यादा आपने जो सुना है इसका बेनिफिट आप भी चाहते हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं ये ना बहुत ही अच्छा क्रीम है। सबसे पहले मैं ये बोलूँगी मेरे भी टीन एज में मैंने इससे इस्तेमाल किया था और इसका रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा मिला। और मैं बता दूं इंडिया के बहुत से ऐसे, इंडिया ही नहीं फॉरेन कंट्री में जितने भी लोग हैं जिनको भी टीन एज में pimples की, एक्ने, सीवियर एक्ने की pimples की प्रॉब्लम होती है, यह ब्लैक हैंड्स वाइट हैंड्स की प्रॉब्लम होती है, स्किन की टेक्सचर बहुत ख़राब है या बहुत ज़्यादा Wrinkles की प्रॉब्लम है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको डॉक्टर ट्रेटिनॉइन यूज़ करने के लिए बोलते हैं। बहुत ही अच्छा क्रीम है। इसके क्या क्या काम है पहले मैं बता दूं। तो देखिए retino A zero point zero five percent cream जो है ये एक विटामिन ए का फॉर्म है जो कि ट्रीट करता है आपके acne, pimples and acne pimple से हुए आपके स्किन में दाग धब्बे, मान लीजिए डार्क स्पॉट हो गए हैं आपके स्किन में, बहुत ज़्यादा अनइवन स्किन टेक्सचर है आपका, कहीं गोरा है चेहरा, कहीं काला है चेहरा, कहीं दाग है, धब्बे हैं, मलाजमा है, झाइयाँ हैं, तो उस तरह की सिचुएशन में आपको tretinoin cream जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। एंड मैं बता दूं इस क्रीम को इस्तेमाल करने के बाद आपकी स्किन की जो सरफेस है वो भी बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है। यानी अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रफ ड्राई रहती थी, Wrinkles आपके चेहरे पे रहती थी, तो इसे ये retino a यानी कि विटामिन ए बहुत ज़्यादा कारीगर होता है आपको एक स्मूथ सरफेस देने में, एक स्मूथ फेशियल टेक्सचर देने में एंड आपके अपीयरेंस Wrinkles को रिड्यूस करने में, यानी झाइयाँ की प्रॉब्लम जिनको है, Wrinkles की प्रॉब्लम यानी कि झुर्रियों की प्रॉब्लम किसी को है, माथे में कहीं पे भी आ रही है, तो उसमें ये जो है बहुत अच्छा काम करता है। तो ये तो रही कि ये क्या क्या काम करता है। अब मैं बता दूं, अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, मुहासे हैं और अगर आपके स्किन पे pimples है, एक्ने है, डार्क स्पॉट है, बहुत ज़्यादा ओपन पोर्स है, या आपके चेहरे पे झाइयाँ हैं जिसे मलाजमा कहते हैं, अनइवन स्किन टेक्सचर है आपकी, कहीं गोरी कहीं काली, एंड उसके साथ साथ आप चाहते हैं आपका चेहरे का स्किन बहुत ज़्यादा मुलायम साफ सुथरा हो, इस क्रीम को लगाने के बाद आपके पुराने डेड स्किन रिमूव हो जाते हैं, जिसके साथ साथ आपके स्किन की ऑयल भी कंट्रोल रहती है, आपके पोर्स ओपन हो जाते हैं, जिससे कि पोर्स में आपके ऑयल क्लॉग होकर जो pimples एक्ने होते थे वो नहीं होंगे। अगर आपका पोर्स क्लीन रहेगा तो आपको acne pimples या फिर ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये क्रीम जो है आपके ऑयल को कंट्रोल करता है, जिससे acne pimples तो हट जाते हैं, एकदम कंट्रोल हो जाते हैं, सूख जाते हैं। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट भी है हल्के फुल्के, जो मैं आपको बताऊंगी तो वो ज़रूर सुने आप। तो acne pimples जो है एकदम ड्राई होके धीरे धीरे सूखने लगते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलता है। किसी को बहुत ज़्यादा लार्ज ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है तो उसमें भी ये पोर्स को बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कम करने की कोशिश करता है, काफ़ी हद तक जो है छोटा कर देता है, यानी पोर्स के साइज़ को मिनिमाइज करता है। परमानेंटली ओपन पोर्स का इलाज नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दूं, ये आपके ओपन पोर्स को बहुत हद तक मिनिमाइज कर देती है। एंड अगर आपके स्किन पे दाग धब्बे हैं तो आपके डेड स्किन सेल्स को ये उतारती है, पीलिंग करती है, तो जिससे कि आपके चेहरे पे न्यू स्किन निकल करके आती है, जो कि बहुत सुंदर फ्रेश, चिकनी एंड स्पॉटलेस होती है। एंड आपके स्किन के टोन से एक दो टोन लाइटर भी होती है, जिससे आपको एक क्लियर कॉम्प्लेक्शन भी मिलता है। तो दोस्तों चलिए आप बताते हैं इसे कैसे इस्तेमाल करना है। कि अगर आपके स्किन पे pimples, एक्ने या कोई भी दिक्कत है, स्पेशली इसको pimples एक्ने के लिए यूज ज्यादा किया जाता है, तो अगर आप पहली बार इसे इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको थोड़ी सी स्किन में सनसनी हो सकती है, थोड़ी सी गर्मी महसूस हो सकती है फर्स्ट टाइम यूज करने वाले को, एंड थोड़ा सा समस्या आपको हो सकता है, लाइक थोड़ा सा ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ी सी redness की प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ी सी आपको गर्मी ज़्यादा लगेगी, चेहरे पे पसीना थोड़ा ज़्यादा फील होगा एंड आपको ऐसा लगेगा स्किन में थोड़ी सी चुभन हो रही है। किसी किसी को ये ज़्यादा होता है, किसी किसी को कम होता है, किसी किसी को ये होता ही नहीं है, ठीक है। तो सारे स्किन टाइप पे ये जो है डिपेंड करता है कि आपकी स्किन कैसी है, उस हिसाब से इसका थोड़ा बहुत नॉर्मल जो टेम्प्रोरी साइड इफेक्ट है वो आपके स्किन में दिखता है। तो दोस्तों retino a cream के इस्तेमाल करने से आपको कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, तो इस क्रीम के इस्तेमाल से आपको हमेशा अपने स्किन को जो है संवेदनशील चीज़ें यानी कि जो आपके स्किन को डायरेक्टली बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं, उससे आपके स्किन को थोड़ा सा जो है प्रोटेक्ट करना होगा। लाइक थोड़ा सा सनलाइट, थोड़ी सी घर्षण, यानी कि अगर आप स्किन को रब करेंगे, रेड रहेगी आपकी स्किन, रब करेंगे तो वो जलन मचेगी, फिर और ज़्यादा redness होगा, फिर वो ब्राउन हो सकता है, इसलिए स्किन को ज़्यादा घसे नहीं। थोड़ी सी खुजली आपको होगी चेहरे पे, इचिंग की थोड़ी सी आपको संभावना लगेगी, क्योंकि स्किन को थोड़ी सी ये सेंसिटिव सेंसिटिव कर देता है फर्स्ट के स्टार्टिंग के कुछ दिनों में। यानी कि हो सकता है किसी का ये ड्यूरेशन वन मंथ का भी हो, किसी का वन वीक का हो, किसी का टू मंथ का भी हो सकता है। तो दोस्तों आपको ना सन से अपने स्किन को प्रोटेक्ट करना है, हीट से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करना है। आपको कोई भी वैक्सीन, ब्लीचिंग, कोई भी आपको लेज़र ट्रीटमेंट वगैरह इसके दौरान नहीं करानी है जब भी आप ये ट्रेटिनोइन क्रीम यूज़ करें तो, ठीक है। और दोस्तों मैं बता दूं ये क्रीम जो है आप अगर प्रेग्नेंट हैं, प्रेगनेंसी का आप प्लानिंग करिए या फीडिंग कराती हैं अपनी बेबी को, तो इस क्रीम का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। और अगर आप फिर भी चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। और इस क्रीम को इस्तेमाल करने के दौरान किसी को बहुत ज़्यादा ड्राइनेस स्किन पे होने लगती है, redness बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि आपको क्वांटिटी नहीं मालूम थी, आपने ज़्यादा ज़्यादा अपने स्किन में लगा लिया, तो प्लीज़ संपर्क करें अपने डॉक्टर से और तुरंत ही इसे इस्तेमाल करना कम कर दे, गैप कर करके यूज़ करें और स्किन पे मॉइस्चराइजर लगाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये रही इस क्रीम के बारे में कुछ सूचनाएं जो कि मैंने आपको बता दी। और यहाँ पर आप मेरे हाथों में देखेंगे काफ़ी ज़्यादा साथ में दो तीन क्रीम्स हैं। तो देखिए retino a cream जो है, मैं एक्ने pimples मेरे जब बहुत ज़्यादा एक टाइम पे होते थे, मैंने अपनी एक्ने जर्नी भी इस अपने चैनल पे शेयर की है, तो आप वो ज़रूर देख लेना। तो मुझे एक टाइम पे बहुत एक्ने होते थे, तब मुझे डॉक्टर ने ये क्रीम एडवाइस की थी और मैंने इसको लगाया, मेरी स्किन पूरी चेंज हो गई, पूरा एकदम मैजिकल। मेरी स्किन में अभी बहुत ग्लो है, बहुत साइन है, स्किन का टेक्सचर बहुत अच्छा है। और अभी भी इस क्रीम को मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि इस क्रीम का एंटी एजिंग के लिए बहुत अच्छे अच्छे बेनिफिट्स है। लाइक आपकी स्किन प्लम रहेगी, सॉफ्ट रहेगी, आपकी डेड स्किन सेल्स को हमेशा ये रिमूव करता है एंड आपका जो बेबी स्किन है उसे ये हमेशा उखाड़ने में, निकालने में, निखारने में बहुत ज़्यादा काम आता है। प्लस आपके चेहरे पे ये Wrinkles नहीं आने देगी, आपकी स्किन की ऑयल को कंट्रोल रखता है। प्लस आपके जो स्किन है मतलब टोटली बहुत चेंज हो जाती है, अनइवन स्किन टेक्सचर भी इवन आउट हो जाता है। इस क्रीम का इस्तेमाल ओनली सिर्फ चेहरे पे ही नहीं, आप बॉडी के बहुत से विभिन्न पार्ट में भी कर सकते हैं। अगर आपके गले की स्किन बहुत ज़्यादा डार्क है, अगर आपके अंडर आर्म्स बहुत काले हैं, अगर आप थाइस के दोनों तरफ आपके बहुत ज़्यादा काले मोटी परत है, आपके अंडर आर्म्स काले मोटे परत हैं, आप बहुत ज़्यादा हेल्दी थे, तो उस दौरान भी ये क्रीम बहुत ज़्यादा कारगर है, बहुत यूज़फुल है। आपके डार्क स्पॉट, डार्क स्किन को, डेड मोटी स्किन को हटाकर आपको स्मूथ एक चिकनी स्किन देने में ये हेल्प करता है। लेकिन बॉडी में इसे कैसे इस्तेमाल करना है इसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। आप डायरेक्टली इसे अपने स्किन पे कभी इस्तेमाल ना करें। तो दोस्तों आप मेरे हाथों में देख सकते हैं दो चार प्रोडक्ट मैंने रखे हैं, तो मैं आपको बताऊंगी इन सब प्रोडक्ट को मैंने क्यों रखा है। तो देखिए जब भी आप ट्रेटिनॉइन यूज़ करें तो आप एक अच्छा सा हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइज़र ज़रूर अपने पास कैरी करें, यानी कि रखें। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस्तेमाल करते हैं तो आप इसे मॉइस्चराइज़र के अंदर मिक्स करके ही इस्तेमाल करें। अगर आपकी स्किन पूरी ऑयली है और आपके एक्ने बहुत ज़्यादा होते हैं तो आप इसे डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है कि डे टाइम में आपको एनी टाइम इसे अपने स्किन को हाइड्रेट एंड मॉइस्चराइज करके रखना होगा।
क्योंकि ड्राइनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, redness बहुत बढ़ जाती है, और redness ज़्यादा बढ़ेगी, ड्राइनेस ज़्यादा बढ़ेगी तो स्किन में खुजली होगी, खुजली करोगे आप उसे खुजलाओगे तो फिर और वो रेड होगा, रेड होके फिर जो स्किन जो छिल जाएगी तो वो फिर ब्लैक हो सकती है। इसीलिए आपको हमेशा मॉइस्चराइज रखना है, हाइड्रेट रहेगी स्किन, स्किन पे मॉइस्चराइजर रहेगा तो स्किन जो है जल्दी खुजली नहीं करेगी आपकी। तो इसीलिए मैंने वैसलीन रखा है, क्योंकि आपको इसके साथ कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करना है, चाहे वो फेशियल क्लिनजर हो यानी फेस वॉश हो या फिर आपको मॉइस्चराइजर यूज़ करनी है, तो केमिकल फ्री वाले प्रोडक्ट, सोप फ्री वाले आप क्लिनजर इस्तेमाल करें जिसमें सोप ना हो, केमिकल ना हो। केमिकल फ्री फेस वॉश से आपके स्किन को पहले आपको क्लीन कर लेना है, यानी कि अच्छे से साफ कर लेना, फिर अच्छे से कम्प्लीटली ड्राई करनी है आपके स्किन को। उसके बाद आप tretinoin cream जहाँ जहाँ आपके एक्ने है एकदम वहाँ पे तिल के दाने की तरह आप ले लेकर उस एक्ने के ऊपर लगा लेंगे। उसके बाद मान लीजिए अगर आपका अनइवन स्किन टेक्सचर है, नोज में बहुत ज़्यादा ब्लैक हैंड्स है, वाइट हैंड्स है, तो पतली सी एकदम परत आप अपने नोज पे एकदम लेयर लगा लेंगे, जैसे मैं यहाँ पे हाथों में दिखा रही हूँ। लगाने के बाद आपको तीस मिनट तक थोड़ा सा वेट करना है, बीस से तीस मिनट तक। उसके बाद अपना कोई भी मॉइस्चराइजर, मतलब वैसलीन मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, वैसलीन सबसे बेस्ट होता है। तो अगर आपके आंखों के चारों तरफ, क्योंकि ये ना क्रीम जो है ना, आप जब आप रात में आप सो जाओगे तो स्किन में ये फैलेगी, पोर्स से धीरे धीरे होते होते कहीं से कहीं चली जाती है। तो आई एरिया के अराउंड आपको प्रोटेक्शन रखना है, यानी कि आई एरिया के आसपास आप वैसलीन लगाए, लिप में वैसलीन लगाए, और जहाँ पे भी सेंसिटिविटी ज़्यादा हो रही है, आपकी redness ज़्यादा हो रही है, वहाँ आप वैसलीन लगा ले ताकि ये क्रीम वहाँ तक ना पहुँच पाए। हाँ, वो डे टाइम में आपको कोई अच्छा सा एस पी एफ फिफ्टी वाला ही इस्तेमाल करें, डे टाइम में सन से प्रोटेक्शन करें। और अगर धूप में बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं आप तो अपने स्किन को जो है किसी कपड़े से, कॉटन के कोई क्लॉथ से ढक कर निकले और सनस्क्रीन अप्लाई करके निकले। आपके एक्ने बहुत हद तक इससे कंट्रोल हो जाएगी। लेकिन हाँ, स्टार्टिंग के कुछ दिनों में आपको ज़्यादा एक्ने, ज़्यादा डार्क स्पॉट, ज़्यादा दाग धब्बे नजर आएंगे, लेकिन वो टेम्परोरली होता है, क्योंकि आपके एक एक्ने सूख रहे हैं वो दाग छोड़ रहा है, एक एक्ने आपके बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये जड़ से निकालता है acne pimples को, तो आपके एक्ने में थोड़ी सी आपको बढ़ोतरी दिखेगी, लेकिन वो टेम्प्रोरी होता है, don't worry, डरने की कोई बात नहीं है। और थोड़ा सा बढ़ेगा, उसके बाद धीरे धीरे जो है एक्ने सूखने लगेंगे, ड्राई होगी। ड्राइनेस स्किन में बढ़ सकती है, इसलिए थोड़ा सा हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर ज़रूर लगाएं। बहुत ज़्यादा oily skin है तो थोड़ा सा ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर लगे, वाटर बेस्ड, थोड़ा जेल बेस्ड थोड़ा मॉइस्चराइजर लगाए। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा पहले से ही ड्राई है तो थोड़ा क्रीमी, थोड़ा थिक, थोड़ा मॉइस्चराइजर अपने स्किन पे अप्लाई करें और आंखों के अराउंड चारों तरफ वैसलीन लगाए और लिप पे अपनी वैसलीन लगाए। तो दोस्तों ये वीडियो इस क्रीम के ऊपर थी, क्योंकि ये क्रीम जो है बहुत ज़्यादा फेमस है। अगेन मैं फिर से बता दूं, एक बार अप्लाई करने से पहले डॉक्टर्स की रिकमेंडेशन लेना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर के एडवाइजरी के बिना इसे ना इस्तेमाल करें। अगर आप मेरी ये वीडियो देखकर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो जैसे जैसे मैंने आपको कहा है वैसे ही इस्तेमाल करनी है। अगर आपकी स्किन पे redness बहुत बढ़ती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें या स्टॉप कर दे इसे लगाना, ठीक है। वैसे ये क्रीम बहुत अच्छी है, ये क्रीम आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। तो I hope ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। बहुत से लोगों को जो है अपने acne pimples के लिए एक अच्छा ट्रीटमेंट मिला होगा मेरी इस वीडियो के थ्रू।
अगर थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है तो please do like, share and subscribe my channel. इस तरह के और भी यूज़फुल वीडियोस लेकर के आती हूँ। यूज़फुल मेडिकेटेड प्रोडक्ट के ऊपर मैं रिव्यू करती हूँ, कैसे यूज़ करना है, किस तरह से यूज़ करना है, कैसे आपको प्रिकॉशन लेना है, सारी चीज़ें। तो चलिए अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।